हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। आज 7 मार्च 2019 है और हम अभी जो currentaffairs के डेली के क्वेश्चन हैं उनको डिस्कस करने वाले हैं। इन सभी क्वेश्चंस की जो पीडीएफ फाइल है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, तो आप वहां से डाउनलोड करके इसे पढ़ सकते हैं और अपने इन क्वेश्चंस का रिवीजन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के सुविचार से। तो आज की थॉट है कि एक बात हमेशा याद रखना, तुम्हारी कहानी के तुम मुख्य किरदार हो। यानी कि ये अपनी जो लाइफ है इसके हम ही मेन रोल करने वाले हैं, लीड रोल में हम ही हैं और हम ही को इस लाइफ को बेहतर बनाने के लिए कुछ करना पड़ेगा। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए, अपनी पहचान की इस लड़ाई को जारी रखते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं आज का currentaffairs का पहला क्वेश्चन। चलिए 7 मार्च के लिए पहला क्वेश्चन होगा, 12 मार्च 2019 से भारत के, भारत किस देश के साथ संयुक्त अभ्यास, यानी कि जो एक्सरसाइज करते हैं सेना के साथ अभ्यास है, वो उसका अभ्यास का नाम होगा अल नगाह। अल नगाह 2019 का तीसरा संस्करण आयोजित करेगा। यानी कि दो बार पहले ही, अ, उस देश के साथ भारत ने अपना ये अल नगाह ऑपरेशन कर चुका है, एक्सरसाइज है, इसको भारत कौन से देश के साथ अब आयोजित करेगा? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, कतर, संयुक्त अरब अमीरात, कुवैत या ओमान। कौन से देश के साथ होगा? कतर, यूएई, कुवैत या ओमान। तो सही जवाब जो इसका है वो होगा ओमान। ओमान के साथ भारत अपना जो द्विपक्षीय संयुक्त अभ्यास का तीसरा संस्करण है अल नगाह, उसको 12 मार्च से स्टार्ट करेगा। यह ऑपरेशन, ये जो सॉरी एक्सरसाइज है वो जबल अल अखदर की पहाड़ियों पर शुरू होगा। जबल अल अखदर ओमान की पहाड़ियाँ, वहाँ पे इसको शुरू किया जाएगा और 25 मार्च तक चलेगा। देखिए 12 मार्च से स्टार्ट होकर 25 मार्च तक ये अभ्यास चलेगा और जो दोनों सेनाओं के बीच में युद्ध कौशल, हथियारों का संचालन और गोलीबारी में विशेषज्ञता और अनुभवों का आदान प्रदान, यानी कि ओमान की सेना अपने अनुभव भारतीय सेना के साथ साझा करेगी और भारतीय सेना अपना अनुभव ओमान की सेना के साथ साझा करेगी। इस अभ्यास का उद्देश्य आतंकवाद रोधी अभियानों में अंतर सक्रिय, अंतर सक्रियता को बढ़ावा देना है, यानी कि आतंकवाद रोधी जो अभियान है उन दोनों में दोनों की भूमिका को बढ़ाने के लिए इस अभ्यास को किया जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, 2019 में साहित्य के कितने नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे? देखिए ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जबकि इसकी एक्सप्लेनेशन है क्यों दिए जाएंगे। तो, अ, सीधा सा आंसर इसका मैं बता देता हूँ। इस बार 2019 में दो साहित्य के नोबेल पुरस्कार दिए जाएंगे। क्यों दिए जाएंगे? क्योंकि, अ, 5 मार्च 2019 को ये घोषित कर दिया था कि साहित्य में इस बार दो नोबेल पुरस्कार घोषित किए जाएंगे, क्योंकि 2018 का जो था वो किसी को दिया नहीं गया था साहित्य का नोबेल पुरस्कार। क्यों नहीं दिया गया था? क्योंकि पिछले साल नोबेल को उन्नीस सौ उनचास के बाद पहली बार स्वीडिश अकादमी में यौन दुराचार की घटना के सामने आने के बाद इसे रोक दिया गया था। यानी कि जो स्वीडिश अकादमी है उसमें यौन दुराचार की घटना सामने आई तो इसके बाद से ही इस पुरस्कार को रोक दिया गया था। तो पिछली बार ये पुरस्कार किसी को प्रदान नहीं किया गया साहित्य का, तो इस बार दो नोबेल पुरस्कार दिए जाएंगे साहित्य के लिए, ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है, फोर्ब्स की अरबपति सूची में मुकेश अंबानी का स्थान क्या है? देखिए फोर्ब्स ने अपने वर्ल्ड के जो अरबपतियों की सूची है वो जारी की है। उस सूची में हमारे इंडिया के जो मुकेश अंबानी हैं उनका कौन सा स्थान है फोर्ब्स की वर्ल्ड के अरबपतियों की सूची में? तो नौवां, ग्यारहवां, तेरहवां या पंद्रहवां, कौन सा स्थान है मुकेश अंबानी का? तो मुकेश अंबानी का स्थान है तेरहवां। तेरहवां स्थान पर भारतीय अमीर जो भारतीय अरबपति हैं वो मुकेश अंबानी रहे हैं फोर्ब्स की सूची में। तो इकतीस मिलियन सॉरी इकतीस सॉरी एक सौ इकतीस डॉलर बिलियन के साथ अमेज़न के संस्थापक बेजोस दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति यानी कि टॉप पर रहे हैं अमेज़न के संस्थापक बेजोस 131 बिलियन डॉलर्स के अपने कारोबार के साथ। और उसके बाद बिल गेट्स और तीसरे नंबर पर वॉरेन बफेट थे। अंबानी ने 2018 में 40.1 बिलियन डॉलर की संपत्ति अर्जित की, तब वे दुनिया के 19वें सबसे अमीर व्यक्ति थे, यानी कि 2018 में 19वें नंबर पर थे, जिन्होंने अब अपना स्थान को और ऊपर करके अब तेरहवें नंबर पे आ गए हैं, जो 2019 में 50 बिलियन डॉलर के कारोबार के साथ तेरहवें डॉलर पर आ चुके हैं। इनके एक 50 बिलियन डॉलर है और सबसे ऊपर अमेज़न का 131 बिलियन डॉलर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए कुछ कथन हैं, उनको आपको ध्यान से पढ़ना है। पहला है, रक्षा मंत्रालय ने सशस्त्र बलों में महिला अधिकारियों को स्थायी कमीशन के अनुदान के कार्यान्वयन को सुनिश्चित करने हेतु कदम उठाए हैं। जी हाँ, जो रक्षा मंत्रालय हैं उन्होंने जो महिला अधिकारी हैं उनको और ज़्यादा सशस्त्र मतलब और ज़्यादा उनके सशक्तिकरण करने के लिए उनको सशस्त्र बलों में शामिल करने का कदम उठाया। बिल्कुल सही है ये स्टेटमेंट। अगला है, महिला अधिकारियों को भारतीय सेना की उन सभी चौदह ब्रांच में स्थायी कमीशन दिया जाएगा जहां महिलाओं को शॉर्ट सर्विस कमीशन में शामिल किया जाता था। देखिए ये कथन सही नहीं है क्योंकि ये स्थायी कमीशन नहीं दिया जाएगा, अभी तक इसकी कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई है, तो ये दूसरा जो कथन है वो सही नहीं है। तीसरा है, आईएएफ यानी इंडियन एयरफोर्स की सभी शाखाएं जिनमें फाइटर पायलट भी शामिल हैं अब महिला अधिकारियों के लिए खुली हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही कि जो इंडियन एयरफोर्स है उनमें सारी शाखाओं में फाइटर पायलट समेत भी अब महिलाएं बन सकती है, यानी कि उन पोस्टों पर महिला जा सकती है। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही, पहला और तीसरा, तो ऑप्शन नंबर तीन सही होगा, केवल एक और तीन स्टेटमेंट सही है। तो वही चीज़ है, इसमें एक्सप्लेनेशन में भी वही बात बताई गई, तीनों वही स्टेटमेंट है। जो एक दूसरा जो था, महिला अधिकारियों को भारतीय सेना के उन सभी दस ब्रांच में स्थायी कमीशन दिया जाएगा जहां महिलाओं को शॉर्ट सर्विस कमीशन में शामिल किया जाता था। चलिए अगला देखते हैं। मार्च 2019 में भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? जो भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार है उनका महानिदेशक डायरेक्ट किसे नियुक्त किया गया है महानिदेशक? तो P V Ramesh, Satyendra Dubey, U Sagayam या नरेंद्र कुमार, किसे भारतीय अभिलेखागार का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो पी वी रमेश को, पी वी रमेश को भारतीय अभिलेखागार, जो भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार है उसका महानिदेशक बनाया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कृषि उत्पादों के परिवहन और विपणन, परिवहन और विपणन के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए 5 मार्च 2019 को T M A, T M A योजना शुरू की गई। देखिए टी एम ए योजना क्या है, क्यों शुरू की गई थी, इसके आगे देखेंगे। तो इसमें ए का क्या अर्थ है, देखिए इसका ए का क्या अर्थ है, तो एक्शन असिस्टेंस अलाउंस या अरेंजमेंट क्या है ए का अर्थ। देखिए टी एम ए का पूरा नाम है transporting and marketing assistance, transporting and marketing assistance. तो परिवहन एवं विपणन, जो परिवहन एवं विपणन सहायता है, ये इसका पूरा नाम है। तो इसमें ए का अर्थ हो जाएगा assistance, transporting and marketing assistance. 5 March को योजना शुरू की गई थी। क्यों की गई थी? क्योंकि जो परिवहन और विपणन, जो अपने उत्पाद जो है खेती के किसान बाजार तक पहुंचाने के लिए, उसका परिवहन और बाजार उपलब्ध करवाने के लिए ये योजना शुरू की गई है। इस योजना के तहत सरकार माल ढुलाई प्रभार के एक निश्चित हिस्से की प्रतिपूर्ति करेगी और कृषि उपज के विपणन के लिए सहायता भी प्रदान करेगी। Transporting and marketing assistance. चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। एमनेस्टी इंडिया की interactive halt the hate, halt the hate यानी कि घृणा के प्रति जो भावनाएँ हैं उनके, उनको एक एनालिसिस किया है इन्होंने। तो उस पर वेबसाइट के अनुसार, इनकी वेबसाइट है halt the hate Amnesty India, इसके अनुसार किस राज्य में 2018 में सबसे अधिक घृणा अपराध दर्ज किए गए? घृणा के अपराध 2018 में सबसे ज़्यादा कौन से राज्य में दर्ज किए गए? यानी कि आपसी घृणा और लोगों के प्रति जो वैमनस्यता की भावना है उनको किस राज्य में सबसे ज़्यादा दर्ज किए गए वे अपराध? तो हरियाणा, उत्तर प्रदेश, गुजरात या राजस्थान, कौन से राज्य में किए गए?
ऑफ कोर्स उत्तर प्रदेश में ही ये ज़्यादा हुए थे, घृणा के मामले ज़्यादा दिखाई दिए। तो एमनेस्टी इंडिया के interactive hold the hate website द्वारा दलितों के खिलाफ 65% घृणित अपराध, सबसे ज़्यादा दलितों के खिलाफ ये मामले दर्ज किए गए थे उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा। 218 दस्तावेजित घटनाओं में से 142 दलितों के खिलाफ थी, 50 मुसलमानों के खिलाफ थी और 8 ईसाई आदिवासी और ट्रांसजेंडर लोगों के खिलाफ थी। यानी कि लोग, अ, किन से ज़्यादा घृणा करते हैं, इस चीज़ का ये सर्वे था। तो 218 चीज़ें थी, उनमें से सबसे ज़्यादा दलितों के खिलाफ लोग घृणा दिखाते हैं और 50 मुस्लिमों के खिलाफ और 8 ईसाइयों के खिलाफ। तो ये एक अध्ययन था एक प्रकार से। तो इसमें सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में दलितों के खिलाफ, अगर आपको कास्ट पूछे किसके खिलाफ सबसे ज़्यादा थी, तो 65% के साथ दलितों के साथ सबसे ज़्यादा ये वेबसाइट बताती है कि घृणा के मामले ज़्यादा दिखाई दिए। तीसरे प्रत्यक्ष वर्ष के लिए उत्तर प्रदेश में सत्तावन ऐसी घटनाओं के साथ सबसे अधिक अपराध दर्ज किए। देखिए उत्तर प्रदेश में कितनी घटनाओं के साथ, सत्तावन घटनाओं के साथ ये अपराध दर्ज किए गए। अगला, 5 मार्च 2019 को प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया? देखिए प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार है क्या? ये पुरस्कार आर्किटेक्चर की फील्ड में, इस क्षेत्र में सबसे, दुनिया का सबसे उत्कृष्ट या सबसे ऊंचा पुरस्कार हम कह सकते हैं। तो ये पुरस्कार किसे दिया गया? अराता इजोज़की को, ईरो सरिनन को, एंटोनी गोडी को या फिलिप जॉनसन को? यह सम्मान किसे प्रदान किया गया? तो यह जो जापानी वास्तुकार है अराता इजोज़की, जापानी वास्तुकार या आर्किटेक्चर जिसे बोलते हैं, उनको ये पुरस्कार दिया गया था 5 मार्च 2019 को, अराता इजोज़की। तो प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार सम्मानित किया गया, जिसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सर्वोच्च सम्मान के रूप में जाना जाता है। यानी सर्वोच्च सम्मान आर्किटेक्चर की जो फील्ड में सबसे ऊंचा सम्मान है, यह सम्मान कौन सा? प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार। उन्नीस सौ उन्यासी में इस पुरस्कार को स्थापित किया गया था और हर पुरस्कार जीवित वास्तुकार या आर्किटेक्ट को यह सम्मानित करता है। इजोस्की को अपने अभिनव डिजाइनों और में पूर्व और पश्चिम को साथ लाने का श्रेय दिया जाता है और उसी के कारण इनको ये पुरस्कार मिला था। चलिए लास्ट वीडियो क्वेश्चन था कि 4 मार्च 2019 थे, उन्नीस से उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू निम्नलिखित में से किस राष्ट्र की यात्रा पर हैं? तो आप सभी ने बिल्कुल अच्छा, बहुत ही बढ़िया जवाब दिया था कि ए और बी दोनों पाराग्वे, पराग्वे और कोस्टारिका की यात्रा पर हैं उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू। तो वे 8 दिवसीय इस यात्रा के दौरे के उद्देश्य की यही था कि लैटिन अमेरिका देशों के साथ जो द्विपक्षीय संबंध है उनको मजबूत किया जाए। तो पाराग्वे और कोस्टारिका की यात्रा की थी उपराष्ट्रपति ने। वहाँ के पारा, सॉरी, पराग्वे के राष्ट्रपति हैं मारिया अब्दो बेनिटेज और कोस्टारिका के राष्ट्रपति हैं कार्लोस अल्वाराडो क्वेसादा। ये उन देशों के राष्ट्रपति हैं, उन देशों के पक्षकार हैं जिनके सामने एम वेंकैया नायडू ने अपने देश के पक्ष को रखेंगे। चलिए आगे देखते हैं आज का वीडियो क्वेश्चन जो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है।
तो निम्नलिखित में से किसने 5 मार्च 2019 को एक नया ऐप बोलो लॉन्च किया है? देखिए ऐप का नाम है बोलो। किसने ये ऐप लॉन्च किया है, किस लिए ये ऐप लॉन्च किया गया है, क्यों लॉन्च किया गया है, यानी किस फील्ड के लिए है, तो आपको वो कमेंट सेक्शन में बताना है, जरूर बताइएगा। तो किसने किया है, ऑप्शन आपके सामने है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ने, फेसबुक ने, माइक्रोसॉफ्ट ने या गूगल ने। किसने इस ऐप को लॉन्च किया है वही आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और अभी तक आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट को लाइक, सॉरी कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बने रहिए एम विद Rakesh के साथ। अभी इस चैनल ने हमने एक नई शुरुआत इंटरेक्टिव डिजिटल बोर्ड से पढ़ाई करने की शुरू की है, तो वो आपको कैसा लगा वो भी ज़रूर बताइएगा। चलिए धन्यवाद दोस्तों।